नमस्कार, RS Annapurna Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम dal pithi बनाना सीखेंगे। इसके लिए हमने आधा कप चना दाल और एक कप तूर की दाल ली है। इसे धोकर हम कुकर में डाल लेते हैं। इसमें हम डालेंगे एक गिलास पानी, स्वाद अनुसार नमक और आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, चुटकी भर हींग डालेंगे, चार पांच कलियां लहसुन की डालेंगे और इसे हम तीन सीटी आने तक पकाएंगे। हमने थाली में एक कप आटा लिया है, गेहूं का आटा लिया हमने। उसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, आधा छोटा चम्मच अजवाइन जिसे हम क्रश करके डालेंगे, दो चम्मच तेल डाल देंगे। इसे मिक्स कर लेते हैं और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका हमें एक डो तैयार करना है। जिस तरह हम रोटी के लिए डो तैयार करते हैं उसी तरह हमें तैयार कर लेना है। देखिए, हमने इसे तैयार कर लिया है। दस मिनट इसे हम ढककर रख देते हैं। दस मिनट के बाद ये हमारा आटा तैयार है। इसे एक बार फिर से हम चिकना कर लेते हैं और इसकी हम इक्वल बड़ी-बड़ी लोइयाँ काट कर निकाल लेते हैं। लोई में हम आटा लगाएंगे और इसकी रोटी बेल लेंगे। हमने इसकी बड़ी रोटी बेलना है और थोड़ी सी हमें मोटी बेलनी है, ज़्यादा पतली भी नहीं और ज़्यादा मोटा भी नहीं बेलना है। इसे आप किसी कटोरी की सहायता से या ग्लास की सहायता से आप इसके इस तरह गोल गोल आप पूरियाँ काट लें। और जो एक्स्ट्रा है आटा उसे हम निकाल लेंगे। अब हम इसकी पिट्ठी बनाएंगे। देखिए, इसे हमें इस तरह फोल्ड करना है और उंगली की सहायता से दबाकर इस तरह हमें इसके पिट्ठी तैयार कर लेनी है। देखिए, एक और करके बताते हैं आपको। इस तरह हमें पिट्ठी तैयार करनी है। इसी तरह हम सभी पिट्ठी बनाकर तैयार कर लेंगे।
देखिए, हमने सभी पिट्ठी बनाकर तैयार कर लिया है। इधर दाल भी हो चुका है। कुकर ठंडा होने के बाद हमने इसे खोल लिया है और कलछी की सहायता से इसे हम हल्के हाथ से मिक्स करेंगे। इसे ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे। कढ़ाई में हमने एक बड़ा चम्मच तेल डाला है। गर्म होने पर आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच राई डालेंगे। इसे क्रैकल होने देंगे। इसके बाद हमने एक प्याज बारीक काट के डाला है। प्याज को हम दो मिनट के लिए भून लेते हैं। दो मिनट के बाद हम एक चम्मच अदरक और एक चम्मच लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। इसे भी अच्छी तरह मिक्स करेंगे और पकाएंगे। आप चाहे तो अदरक लहसुन को बारीक काट के भी डाल सकते हैं या चाहे तो पेस्ट डाल सकते हैं। हमने इसमें दो हरी मिर्च बारीक काट के डाली है, आधा छोटा चम्मच हींग डाला है। इन सबको हम मिलाते हुए पकाएंगे। प्याज को हमें पूरा ब्राउन नहीं करना है। जब ये पक जाए तब हम इसमें डालेंगे दो बारीक कटा हुआ टमाटर और थोड़ा सा नमक डालेंगे। इसे भी मिक्स कर देते हैं ताकि टमाटर जल्दी पक जाए। नमक हमने दाल में भी डाला है और आटे में भी डाला है, तो नमक का ध्यान दे के ही डालें। हमने डाला है इसमें आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। इन सबको भी हम मिक्स कर लेते हैं और इसे ढककर हम पकने के लिए रख देते हैं ताकि टमाटर और मसाले अच्छी तरह पक जाए। देखिए, टमाटर भी पक चुका है और मसाला भी हमारा अच्छी तरह पक चुका है, टमाटर गल गया है। अब हम इसमें डाल देते हैं दाल। इसे मिक्स कर लेते हैं। दाल हमारी बहुत गाढ़ी है तो हम इसमें डालेंगे एक गिलास पानी और इसे भी मिक्स कर लेते हैं। पानी हमें इस थोड़ा ज़्यादा डालना है क्योंकि जब हम इसमें पिट्ठी डालेंगे तो आटा भी पानी थोड़ा सोखेगा। इसे ढक देते हैं और उबाल आने पर हम इसे एक बार चला लेंगे और फिर पिट्ठी डाल देंगे। हमें सारी पिट्ठी डाल लेनी है। पिट्ठी डालने के बाद हल्के हाथ से इसे हम एक बार चला देते हैं, ज़्यादा ना चलाएं वरना टूट जाएगा। और ढककर हम इसे पकाएंगे और बीच-बीच में एक दो बार हमें इसे चलाते हुए थोड़ा सा उलट-पलट देना है और ढककर लो फ्लेम पर 10 मिनट तक पका लेना है। 10 मिनट में पिट्ठी बनकर तैयार हो जाएगी।
देखिए हमारी पीठी तैयार हो चुकी है। अब हम इसे एक बार चेक कर लेते हैं। नमक अगर कम रहेगा तो हम डाल सकते हैं, इसलिए नमक हमें पहले ही ध्यान से डालना है क्योंकि हमने कई बार नमक डाला है। नमक ठीक है। अब हम इसमें डाल देते हैं धनिया पत्ती, हल्के हाथ से मिक्स कर देते हैं। ये हमारी dal pithi बनकर तैयार है। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट होती है। आप अपने घर में इसे ज़रूर ट्राई करें, आपकी फैमिली में सबको पसंद आएगा। dal pithi में हम घी डाल देते हैं और ये खाने में बहुत टेस्टी होता है। देखिए हमारी dal pithi बनकर तैयार है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि नई वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।